सुन्दर कहानिया देवर या जेट से शादी अक्सर हम सुनते हैं कि हमारे समाज में देवर भावी का रिष्टा माँ बेटे का रिष्टे जासा ही पवित्र होता है वाल मीकी जी द्वारा लिखे गई रामयन में भी इस बात का वर्णन है कि सीता जी अपने सभी देवरों का पूरा खयाल रखती थी उनके देवर भी उनको सीता माता ही कहते थे लेकिन रामयन और महभारत वर अन्य बहुत से ग्रंथों में ये कहानिया भी हैं कि बहुत बार पती की मित्तिक बार भावी और देवर के विवावी हुए थे इसको समझने के लिए आपके सामने हम कुछ उधारर प्रस्टुत कर रहे हैं अपने युग में एक बहुती सुन्दर अपसरा थी उसका नाम तारा था उस युग के महान परिक्रिमी बाली से उनकी शादी हुई थी तारा को राजनीती और अनिशेत्रों की अच्छी जानकारी थी जब शिरी राम के बानों से बाली घाय लोकर मित्यु शाइया पर थे बाली ने अपनी पत्नी तारा से कहा था कि वो बाली की मित्यु के बाद उनके छोटे भाई सुग्रीव से विवाह कर लिया अपने दिवंगत पती के आदेश अनुसार बाली की मित्त्य के बाद तारा ने सुग्रीव से विभा कर लिया था और वो सभी को मानने था रावण की पत्नी मंदोद्री के बारे में वालमी की रमाण में लिखाया कि रावण की मित्ति के बाद जब विभीशन लंका के महराज बने तो मंदोद्री ने उनसे विभा कर लिया मंदोद्री अपसरा रंभा की पुत्री थी यह भी तारा के समान ही प्रभावशाली महिला थी रावण ने अंत समय में मंदोद्री को बताया कि वह जानता था कि राम के हातों उसे मुक्ति मिलेगी विभीशन धर्म के मार पर है और उसे राज-काज संचालन में तुम्हारी जरूरत होगी इसलिए तुम विभीशार से विभा कर लेना रावण वद के बाद विभीशन के अलावा रावण कुल का कोई पुरुष्येश नहीं बजा था इसलिए कुल की मर्यादा की रक्षा के लिए भी बंदोद्री ने रावण से विभा कर लिया था कंबोज की राजकुमारी भानुमती ने दुर्योधन से बल पूर्वक विभा कर लिया था लेकिन यह कर्ण को पसंद करती थी महाभारत युद्ध में जब दुर्योधन और कर्ण दोनों मारे गए तो भानिमती ने माभारत के महायुद्धा अर्जुम को अपना पती मांदिया इस तरह माभारत युद्ध के बाद रिष्टे की एक नई कहानी लिखी गई है माभारत में दो अन्य कन्याओं अंबिका और अंबालिका का जिक्रा आया जो काशी की राजकुमारी थी इनका विवाद चित्रंगद और विचित्रवीर्दे से हुआ था ये दोनों राजकुमार भीश्म के सोतेले भाई थे इनके मृत्ति हो जाने के बाद कुरुवंश को आगे बढ़ने वाला कोई नहीं था भीश्म अपनी पृतिग्या से बने थे ऐसे में इन दोनों राजकुमारियों को नियोग प्रथा का सहरा लेना पड़ा बेद व्यास जो अंबिका और अंबालिका के जेट थे उनसे नियोग द्वारा धृत्राष्ट और पांडू का जनम हुआ ये तो रही प्रानिक कताओं की बात पर क्या आज के समाज में इस रिष्टे को माननेता है अगर भावी को मां के बराबर संबान दिया जाता है तो फिर एक देवर भावी से विवा कैसे कर सकता है ये कहना भी अनुचित नहीं होगा के प्राचियन कहानियों में पात्रों ने अपनी अपनी सुविधा और अपने अपने स्वार फनुसात भावी देवर के रिष्टे को जब चाहा बदल दिया था इस पर बहुत लंबा विवाद हो सकता है पर अगर आप लोग भी अपने विचार नीचे कमेंट्स में लिख देंगे तो बहुत से लोग आपके विचारों से लभानमित होंगे हम भी आपके आवारी देंगे बहुत बहुत शुक्रिया कि अब कहा है अपके शफ़ बहुत आपके विचे कमेंट्स में चाहा बहुत धुक्रिया हम आपके विश्ट टुक्रिया झाल झाल